हेलो दोस्तों, welcome back to PMF IAS environment video lecture series. आप सभी का इस एनवायरनमेंट की वीडियो लेक्चर सीरीज में स्वागत है। आप जानते हैं PMF IAS की जो एनवायरनमेंट बुकलेट है 2024-2025, यानी कि जो लेटेस्ट एडिशन है उसी के बेसिस पे हम लोगों के द्वारा डिजाइन करी गई ये एक वीडियो लेक्चर सीरीज है and the entire series is presented by me. मेरा नाम दोस्तों ऋषभ है और ये जो वीडियो है हमारी नाइन्थ इन द सीरीज है, नौवीं वीडियो है जिसके अंदर हम लोग chapter 4 of the PMF IAS environment booklet को कवर करने वाले हैं, that is functions of ecosystem. आप देख सकते हैं टेबल ऑफ कंटेंट्स में पिछली वीडियो के अंदर भी हम लोगों ने फंक्शंस ऑफ इकोसिस्टम को कवर किया था, जहां पे हम लोगों ने बात करी थी फूड चेन क्या होता है, फूड वेब क्या होता है और इकोलॉजिकल पिरामिड क्या होता है, यानी pyramid of numbers, biomass, energy, फिर उनकी लिमिटेशंस, बायोमैग्निफिकेशन, बायो एक्यूमुलेशन वाला जो कंसेप्ट था उसको हम लोगों ने बहुत डिटेल में कवर कर लिया। बट अगर आप एक वाला टॉपिक देखें जहां पे हम लोगों ने कवर नहीं किया था, that was biotic interaction in a food web. तो ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है जहां पे आज हम लोग बात करने वाले हैं what is biotic interaction. Biotic interaction होता ही क्या है, समझने के लिए जल्दी से एक बात बताइए मुझे, इकोसिस्टम क्या होता है। जब मैंने आपको इकोसिस्टम पढ़ाया था तो मैंने आपको एक चीज बताया था, ecosystem is nothing but interaction of biotic with abiotic resources and components plus biotic का बायोटिक के साथ भी एक इंटरेक्शन होता है। यानी इकोसिस्टम के अंदर हम लोगों ने एक चीज देखी थी कि living organism is the most important component. Biotic होना बहुत आवश्यक होता है, बायोटिक होना बहुत ही जरूरी होता है। तो बायोटिक बायोटिक के साथ भी और अबायोटिक के साथ भी एक इंटरेक्शन करता है। और जब मैं आपसे ये बात बोलता हूं कि एक इंटरेक्शन बायोटिक और बायोटिक के साथ होता है, उसी को हम पॉपुलेशन इंटरेक्शन कहते हैं। यानी कि पॉपुलेशन क्या था, जब हम लोगों ने पढ़ा था लेवल्स ऑफ इकोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन कि सेम स्पीशीज के मल्टीपल इंडिविजुअल्स अगर एक ही जगह पे खड़े हो जाए तो हम क्या बोलते हैं कि it is known as population. और जब मैं बात करता हूं कि multiple population of different species एक साथ इकट्ठा हो जाए तो कम्युनिटी। तो यहां पर क्या बात करी जा रही है, वेरियस पॉपुलेशंस और डिफरेंट कम्युनिटीज के बीच में एक इंटरेक्शन होता है जिसका नाम है बायोटिक इंटरेक्शन, यानी आपस में स्पीशीज एक दूसरे के साथ इंटरेक्ट करती हैं एक ही जगह पे रहते हुए। So it is the interaction between populations or biotic community. It is the assemblage of populations like plants, animals, microbes and other life forms. अलग-अलग तरीके की, विभिन्न विभिन्न तरीके की जो लाइफ फॉर्म्स हैं उनका एक असेंबलेज यहां पर आपको देखने को मिलेगा। It refers to the effects that organisms in the community have on each other. यानी कि एक दूसरे पर एक ही जगह रहते हुए एक प्रभाव जो पड़ता है उसी का नाम क्या है, एक बायोटिक इंटरेक्शन मौजूद है। बायोटिक इंटरेक्शन कई तरीके के हो सकते हैं, यानी कि बायोटिक इंटरेक्शन, या मैं अगर आपसे बोलूं आप किसी व्यक्ति के साथ जब इंटरेक्ट करते हैं एज अ ह्यूमन, तो या तो आपको फायदा हो सकता है वहां से, यानी कि आपका बेनिफिट है वहां पे, या ऐसा हो सकता है कि आपको वहां से कोई हार्म हो, या फिर ऐसा भी हो सकता है कि आपको फर्क ही ना पड़ता हो। यानी कि तीन तरीके के इंटरेक्शंस यहाँ पे देखने को मिलते हैं। एक होता है जिसको हम बोलते हैं पॉजिटिव इंटरेक्शन, यानी कि एक स्पीशी जब दूसरी स्पीशी या एक इंडिविजुअल जब दूसरे इंडिविजुअल के साथ इंटरेक्ट करता है तो उसको वहां पर बेनिफिट होता है। एक इंटरेक्शन ऐसा हो सकता है जहां पर उसको हार्म हो, किसी एक इंडिविजुअल को या दोनों ही इंडिविजुअल्स को हार्म हो सकता है। और एक होता है जहां पर कोई इफेक्ट ही नहीं पड़ता है, there is no effect of any kind. तो ये दोनों ही तीनों ही चीजें जो इफेक्ट या एक प्रभाव डालती हैं एक दूसरे के ऊपर, बहुत इंपॉर्टेंट बन जाती हैं बायोटिक इंटरेक्शन के ऊपर। चलिए देखो, मैं आपको दोनों तरीके से समझाऊंगा, अलग अलग तरीके के बायोटिक इंटरेक्शन है जिसमें mutualism, amensalism, commensalism, competition, parasitism, predation, अलग अलग तरीके के अभी हम इंटरेक्शंस पढ़ने वाले हैं। बट बहुत ध्यान से मेरी बात को सुनिएगा। अब पहले मैं आपको लेमैन टर्म्स में समझाऊंगा ताकि आपको एक जनरल कंसेप्ट समझ में आ जाए, फिर उसके बाद हम इकोलॉजिकल टर्म्स में और उसके एग्जाम्पल्स को देखेंगे। जैसे फॉर एग्जाम्पल आप इस फोटो को देखिए, ये एक इवेंट हुआ था जिसको बोलते हैं नमस्ते ट्रंप, और ऐसे ही एक इवेंट हुआ था जिसको बोलते हैं हाउदी मोदी। ये मैंने आईआर का एक कंसेप्ट यहाँ पे यूज किया है, बट म्यूचुअलिज्म आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। अगर आप इन दोनों के एक दूसरे के साथ इंटरेक्शन देखो तो वो किस तरीके का है, एक म्यूचुअलिस्टिक इंटरेक्शन है। म्यूचुअलिस्टिक मतलब दोनों को एक दूसरे से फायदा है। जैसे फॉर एग्जाम्पल भारत के अंदर ट्रंप आए, भारत के अंदर ट्रंप आए, हम लोगों ने एक इवेंट ऑर्गेनाइज किया जिसका नाम है नमस्ते ट्रंप। वो नमस्ते ट्रंप क्यों किया हमने? वो नमस्ते ट्रंप हम लोगों ने इसलिए किया क्योंकि ट्रंप का यहाँ आने से एक फायदा था। वो फायदा क्या था कि वहां पे इलेक्शंस थे अमेरिका के अंदर, और अमेरिका में बहुत सारे भारतीय ओरिजिन के लोग रहते हैं, आप जानते हैं। तो भारतीयों को लुभाने के लिए, भारतीयों का वोट पाने के लिए वो भारत के अंदर आए और भारत के अंदर इंटरेक्ट किया। सिमिलरली इंडिया का क्या फायदा था? इंडिया का फायदा ये था कि भाई वो लोग क्या कर सकते थे हमारे साथ, हम लोगों को आर्म्स डील, ट्रेड डील में कुछ मुनाफे दे सकते हैं। तो सिमिलरली म्यूचुअलिस्टिक इंटरेक्शन है। सिमिलरली अगर आप देखो, एक इवेंट हुआ था जिसको बोलते हैं हाउदी मोदी। अब ये हाउदी मोदी क्या था कि अमेरिका में मोदी जी गए थे, और अमेरिका में मोदी जी क्यों गए? क्योंकि वहां के किन से बात करने गए थे? Indian diaspora. इंडियन डायस्पोरा का मतलब क्या होता है? वो लोग जो भारतीय ओरिजिन के हैं बट बाहर रहते हैं आज की डेट में। तो भारत में जब इलेक्शन से तो भारत के लोगों को लुभाने के लिए वो बाहर जाते हैं, मिलके आते हैं, अपने रिश्तों को बेहतर करते हैं। तो मैं बोल सकता हूं आईआर की परिभाषा में अमेरिका और भारत का एक जो रिश्ता है वो म्यूचुअलिस्टिक रिश्ता है। रशिया और इंडिया का जो रिश्ता है एक म्यूचुअलिस्टिक है, दोनों को फायदा होता है एक दूसरे के साथ। ऐसा नहीं है कि सिर्फ ट्रंप को फायदा है या मोदी जी को फायदा है, नहीं, दोनों का फायदा एक साथ है और इसी रिश्ते को हम म्यूचुअलिस्टिक कहते हैं। म्यूचुअलिस्टिक का मतलब है एक सिम्बायोटिक एसोसिएशन। सिम्बायोटिक का मतलब होता है एक दूसरे के साथ रह करके फायदा पहुंचाने वाला एक ऐसा एसोसिएशन जहां पे डिफरेंट ऑर्गेनिजम्स अलग-अलग स्पीशीज के एक दूसरे के साथ रह करके फायदा पाते हैं, एक दूसरे पर रिलाई करते हैं ताकि वो सर्वाइवल इंश्योर कर सकें। जिंदा रहने के लिए जो भी चीजें चाहिए वो एक दूसरे के साथ रह करके पूरी हो पाती हैं। Organisms live in mutualistic relationship for number of important reasons. बहुत सारे तरीके हो सकते हैं और बहुत सारी वजहें हो सकती हैं। जैसे शेल्टर के लिए हो सकता है एक जानवर दूसरे जानवर को शेल्टर देता हो, हो सकता है प्रोटेक्शन देता हो, हो सकता है न्यूट्रिशन देता हो, या रिप्रोडक्टिव पर्पसेस के लिए, बच्चे पैदा करने के लिए, अपनी पॉपुलेशन को आगे बढ़ाने के लिए, ये म्यूचुअलिस्टिक रिश्ता है।
चाहे आप अपने हस्बैंड वाइफ की भी बात कर लो, ये भी एक म्यूचुअलिस्टिक रिश्ता है, दोनों को एक दूसरे से फायदा है तभी एक दूसरे के साथ आकर के रहते हैं। सो हर इंसान जहां पर, इसको आप गलत तरीके से नहीं लीजिएगा, ये एक बहुत ही अच्छा सिम्बायोटिक एसोसिएशन है कि कोई भी व्यक्ति जब एक दूसरे के साथ आता है तो एक सिम्बायोटिक एसोसिएशन है, दोनों का फायदा है। जैसे मेरा भी फायदा है और आपका भी फायदा है। मैं जो नॉलेज दे रहा हूं उससे मेरी नॉलेज जो आप तक शेयर हो रही है तो ऑब्वियसली आपको भी एक फायदा पहुंच रहा है। सिमिलरली मेरा भी यहाँ पर फायदा है, क्यों? क्योंकि मेरी जब नॉलेज जाएगी तो मुझे और पढ़ना पड़ेगा और मेरी नॉलेज एनरिच होगी। तो everything is a symbiotic association. अब इसके अलग तरीके की चीजें भी हम लोगों को देखनी है कि कई सारे एग्जाम्पल्स ऐसे हैं जहां पे म्यूचुअलिज्म खत्म हो जाता है, तो वो कौन से रीजन है। बट हाँ, म्यूचुअलिस्टिक रिश्ता एक बहुत ही अच्छा रिश्ता है। और ये दो तरीके के होते हैं, एक होता है ऑब्लिगेट, एक होता है फैकल्टेटिव। ऑब्लिगेट का मतलब क्या होता है, जहां पे दोनों एक दूसरे के बिना रह नहीं सकते, यानी कि they are completely dependent upon each other. एक दूसरे पे अगर कंप्लीटली डिपेंडेंट हो जाए तो क्या बोलो, ऑब्लिगेट है। फैकल्टेटिव का मतलब क्या होता है कि दे you know आज एक दूसरे के साथ सिम्बायोसिस में है, सिम्बायोटिक रिलेशनशिप में है, पर अगर फ्यूचर में अगर फ्यूचर में ये अलग भी हो जाएं तो भी अलग अलग जिंदा रह सकते हैं। देखिए डिफरेंट फॉर्म्स ऑफ म्यूचुअलिज्म पढ़िए। Obligate, completely dependent and can not survive without each other. जैसे कि अगर मैं आपसे बोलूं लाइकेंस, अभी हम लोग आगे पढ़ने वाले हैं, फंगी और एल्गई, ये एक सिम्बायोटिक रिलेशनशिप है, एक इस तरीके का रिश्ता है जहां पे म्यूचुअलिज्म है, दोनों का फायदा है। अब अगर ये दोनों एक दूसरे के साथ नहीं रहे तो याद रखिएगा फिर क्या होगा, ये सर्वाइव ही नहीं कर पाएंगे। फैकल्टेटिव क्या है, जो कंप्लीटली डिपेंडेंट नहीं होते और सर्वाइव कर सकते हैं, कंप्लीटली डिपेंडेंट नहीं हो सर्वाइव कर सकते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल एक म्यूचुअलिस्टिक रिश्ता बताता हूं, पॉलिनेटर और प्लांट का, जैसे हनी बी। अब आप देखिए हनी बी क्या है, हनी बी कुछ नहीं बल्कि एक पॉलिनेटर है जो प्लांट्स के स्पोर्स या फिर जो भी सीड्स हैं उसका डिस्पर्सल करता है, इधर से उधर पहुंचाता है। अब मुझे एक बात बताओ, मान लीजिए एक तरीके का प्लांट है जहां पे हनी बी जाता है, अगर मान लीजिए हनी बी नहीं भी गया तो क्या प्लांट सर्वाइव नहीं कर पाएगा, रिप्रोडक्शन नहीं कर पाएगा? कर पाएगा। और जानवर हैं जो सेम प्रोसेस को करते हैं, जैसे फ्रूट बैट, वो भी यही काम करता है, तो पॉलिनेशन तो हो जाएगा। मेरे कहने का मतलब है फैकल्टेटिव है, एक दूसरे के साथ हैं तो म्यूचुअलिस्टिक हैं, बट अगर एक दूसरे से अलग हो भी गए तो सर्वाइव कर जाएंगे, उसे बोलते हैं फैकल्टेटिव म्यूचुअलिज्म। अच्छा, एक और तरीके से हम लोग म्यूचुअलिज्म को डिफाइन करते हैं टाइप्स में, क्योंकि किस किस तरीके का है। जैसे एक तरीके का होता है जिसे बोलते हैं हम डिफेंसिव, जहां पर एक पार्टनर दूसरे पार्टनर की रक्षा करता है, उसे बोलते हैं डिफेंसिव म्यूचुअलिज्म। एक होता है डिस्पर्सिव। डिस्पर्सिव में क्या होता है, एक पार्टनर स्पीशी जो होती है दूसरे पार्टनर की पोलेंस और सीड्स को डिस्पर्स करते हैं, जो अभी मैंने आपको बताया हनी बी और पॉलिनेटर वाला एग्जाम्पल। रिसोर्स बेस्ड, कि एक जो है क्या करता है, रिसोर्स प्रोवाइड करता है दूसरे को ताकि वो अपना खाना या फिर अपने रिसोर्सेज या न्यूट्रिएंट्स को पूरा कर सके। जैसे लाइकेंस में हम लोगों ने देखा भी, मैं आपको एग्जांपल्स दिखाता हूं अलग-अलग। एक एग्जांपल देखिए, sea anemone and clown fish, इनका एक बहुत ही अच्छा म्यूचुअलिस्टिक रिश्ता रहता है। द हिंदू के अंदर कई बार ये आती है इसके रिगार्डिंग न्यूज कि अभी भी साइंटिस्ट जो हैं इस पर स्टडी कर रहे हैं कि कितना बेहतरीन सी एनिमोन और क्लाउन फिश का एक रिश्ता है। अब देखिए सी एनिमोन क्या है, आप इसको प्लांट मत समझिएगा, ये सी एनिमोन है, ये एक तरीके का मरीन इनवर्टिब्रेट एनिमल ही है। और ये सफेद सफेद जो आप देख रहे हो इसको बोलते हैं टेंटिकल्स, इसके टेंटिकल्स हैं। तो होता यह है कि जब इन सी एनिमोन के आसपास से कोई भी फिश, मछली गुजरती है तो ये क्या करता है, अटैक कर देता है इस पे और कब्जा कर लेता है, यानी कि एक स्टिंग टाइप मारता है, ऐसे डंक टाइप मारता है और उस मछली को खा लेता है या उस मछली को मार देता है। अब होता यह है कि क्लाउन फिश जो है आप देख पा रहे हो, ये रही क्लाउन फिश, ये क्लाउन फिश यहाँ पे बहुत ही अच्छी तरीके से खुशहाल रूप में रह पा रही है। और वो खुशहाल रूप में क्यों रह पा रही है, उसके पीछे का रीजन क्या है? तो क्लाउन फिश इतना खुशहाल रूप से क्यों रह पा रही है, उसके पीछे का रीजन क्या है? बहुत ही इंपॉर्टेंट रीजन क्लाउन फिश के खुश रहने का इसलिए है क्योंकि क्लाउन फिश के अपर एरिया पे एक ऐसी कोटिंग होती है जिस पे इन टेंटिकल्स का असर नहीं होता है, एक म्यूकस की लेयर होती है जो इसको प्रोटेक्टेड रखती है। सो होता यह है कि क्लाउन फिश इन सी एनिमोन के भीतर और उधर रह पाती है, यानी कि फायदा इसका क्या हुआ, क्लाउन फिश का फायदा क्या है इसमें? क्लाउन फिश का सबसे बड़ा फायदा यह है कि दूसरी मछलियों से इसे प्रोटेक्शन मिल जाती है। क्यों? क्योंकि ये उस जगह पे रहती है जहां पर बाकी मछलियां नहीं जा सकती। क्यों? क्योंकि बाकी मछलियों के ऊपर वो म्यूकस की लेयर नहीं होती और सी एनिमोन बाकी मछलियों को मार देता है। जबकि अगर मैं आपसे बात करूं कि क्लाउन फिश का फायदा वहां पे रहना है और सी एनिमोन का फायदा क्या है, सी एनिमोन का फायदा यहां पर यह है कि जो वेस्ट है या फिर बचा हुआ खाना है वो सी एनिमोन को मिल जाता है। या फिर एक बहुत बड़ा फायदा ये होता है सी एनिमोन का कि बाकी जो प्रीडेटर फिशेज होती हैं जो सी एनिमोन को खा सकती हैं उस पर क्लाउन फिश अटैक कर देती है, यानी दोनों एक दूसरे को बचाते हैं, प्रोटेक्शन का रूप देते हैं और न्यूट्रिएंट्स देते हैं। सो देखिए, anemone provides clown fish with protection and shelter while clown fish provides the anemone with nutrients in the form of the waste and scaring of the potential predator fish. तो कोई भी प्रीडेटर फिश जो सी एनिमोन की तरफ खाने को आ रही है उस पर अटैक करने की जिम्मेदारी किसकी है, क्लाउन फिश के। दोनों एक दूसरे को बचाते हैं और न्यूट्रिएंट्स प्रोवाइड कर सकते हैं। ऐसे ही आप लाइकेंस देखिए, लाइकेंस क्या है, association of fungus and algae. अब लाइकेंस एल्गाई के साथ भी हो सकता है और याद रखिएगा बैक्टीरिया के साथ भी हो सकता है, यानी साइनोबैक्टीरिया के साथ भी हो सकता है, दोनों के साथ हो सकता है। द फंगस रिसीव्स न्यूट्रिएंट्स. अब एक बात ध्यान रखिएगा, फंगस जो है अपना खाना खुद से नहीं बना सकता, यानी फंगस जो है वो क्या है, हेट्रोट्रॉप है, it is not a autotroph. अपना खाना खुद से नहीं बना सकते हैं फंगस। तो फंगस को अगर न्यूट्रिएंट्स चाहिए तो फिर वो किसके साथ रह के मिलके रहते हैं, एल्गई या बैक्टीरिया। और ये एल्गई और बैक्टीरिया कौन है, जो ऑटोट्रॉप्स की कैटेगरी में आते हैं, यानी कि अपना खाना खुद बना सकते हैं with the help of sunlight. So यहीं से आपको एक चीज देखने को मिलेगा, ये सिम्बायोटिक एसोसिएशन है, दोनों का एक दूसरे के साथ आकर के रहते हैं और एक दूसरे को न्यूट्रिएंट्स देते हैं। बदले में एल्गई और बैक्टीरिया का क्या फायदा है, बदले में एल्गई और बैक्टीरिया का ये फायदा होता है कि उसको यहां पर क्या मिल जाती है, उसको यहां पर प्रोटेक्शन मिल जाती है, उसको यहां पर स्टेबिलिटी मिल जाती है। क्यों? क्योंकि जो फंगस होती है उसके ऊपर जुड़ करके वो लंबे समय तक रह सकते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट यहां पे आपको देखने को मिलेगा। अच्छा, अब हम लोग बात करते हैं डिफरेंट टाइप्स ऑफ लाइकेंस की। आप अगर आप डिफरेंट टाइप्स ऑफ लाइकेंस को देखेंगे तो अलग-अलग तरीके के लाइकेंस यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे। For example crustose, crustose licence lichen जो होते हैं वो क्या होते हैं, वो लाइकेंस जो बहुत ज्यादा टाइटली अटैच होते हैं सरफेस से, जो बहुत ज्यादा टाइटली अटैच होता है सरफेस से उसे हम बोलते हैं क्या, क्रुस्टोस लाइकेन। अब ऐसे ही अगर मैं आपसे बोलूं फोलियोलोस क्या होते हैं, जो flat leaf like lobes create करते हैं, दे रिजेंबल प्लांट लीव्स, ऐसा प्लांट लीफ टाइप स्ट्रक्चर बनाता है, आप देख सकते हो, उसे बोलते हैं फोलियोलोस। क्या एक तरीके का लाइकेन की ही प्रकार है। अच्छा, जब मैं बात करता हूं स्क्वैमुलोस, स्क्वैमुलोस क्या होते हैं, small leafy like but loosely या लूजन तरीके से जुड़े होते हैं। किससे? लूजन तरीके से जुड़े होते हैं आपके आ, उस एरिया से। और जब मैं बात करता हूं फ्रुक्टिकोस, फ्रुक्टिकोस क्या है, एक इस तरीके का स्ट्रक्चर क्रिएट करता है जो ऐसा लगता है रूट लाइक स्ट्रक्चर। अब मैं आपको दोबारा से इसका एक परिभाषा बता देता हूं ताकि आपको समझ में आ जाए कि लाइकेंस की क्या-क्या वैरायटी है। देखिए, वैसे पूछा नहीं जाएगा बट हाँ, कल को you know UPSC में क्वेश्चन आ सकता है, क्रुस्टोज, स्क्वैमुलोज, फोलियोलोज या फ्रुक्टोज क्या है, किसके टाइप्स हैं, तो आपको पता होना चाहिए दीज आर लाइकेन टाइप्स। अब ध्यान से सुनिएगा, फंगस और एल्गे या बैक्टीरिया जब एक साथ रहते हैं तो होता यह है अलग-अलग तरीके के स्ट्रक्चर्स क्रिएट हो जाते हैं। जैसे अगर किसी पेड़ पे या किसी पत्थर पे लाइकेंस हैं और वहां पर आप देखेंगे कि बहुत हार्ड लाइक सब्सटेंस क्रिएट है, जैसे कि एकदम पत्थर जैसा ही लाइकेन की शेप लगती है, तो उसे बोलो क्रुस्टोस। क्रुस्टोस क्या होता है, बहुत ज्यादा टाइटली अटैच होता है किसी भी सरफेस से, हार्ड शेल लाइक स्ट्रक्चर दिखता है। वैसे ही अगर आपको छोटा-छोटा और बटे-बटे हुए से और दूर-दूर एक लूज लाइक स्ट्रक्चर मिले, घास टाइप सा, तो आप उसको बोलोगे स्क्वैमुलोज। वो होते हैं बहुत ज्यादा एक तरीके से you know loosen substance. ऐसे ही अगर आपको हरा हरा पत्ती जैसा एक स्ट्रक्चर देखने को मिलेगा तो आप बोलो फोलियोलोज है। और अगर मैं आपसे बोलूं कि वो फ्रुक्टिकोज है तो वो किस तरीके का एक ब्रांच लाइक स्ट्रक्चर दिखाने को मिलता है, जैसे रूट्स का ब्रांचेस होती हैं वैसे ही एक स्ट्रक्चर देखने को मिलता है। सो, ये डिफरेंट टाइप्स ऑफ लाइकेंस यहां पर मौजूद हैं। एक और म्यूचुअलिज्म का एग्जाम्पल है, ह्यूमंस और ह्यूमन के पेट में जो गट बैक्टीरिया होता है, गट का मतलब होता है आपका स्टमक। आप कहते हैं कि तुम्हारे पेट में कीड़े हैं। अब एक बात याद रखिएगा, पेट के कीड़े जो होते हैं वो एक म्यूचुअलिस्टिक का एग्जाम्पल नहीं है। पेट के कीड़े की बात नहीं कर रहा हूं मैं, मैं यहाँ पे गट के अंदर अच्छे बैक्टीरिया की बात कर रहा हूं। हमारे जो पेट है उनकी जो इंटेस्टाइन्स हैं उसमें कुछ अच्छे बैक्टीरियाज मौजूद होते हैं जो खाने को पचाने में मदद करते हैं। जैसे कि अगर आप लोगों ने सुना होगा आजकल जो दही के प्रोडक्ट्स हैं या जो दूध से बने प्रोडक्ट्स होते हैं, छाछ होती है, उसमें ना लिखा होता है प्रोबायोटिक्स। प्रोबायोटिक्स का मतलब होता है ऐसे बैक्टीरियाज जो हमारे लिए बहुत असेंशियल हैं, हमारे पेट की गट हेल्थ के लिए बहुत असेंशियल हैं और खाने को पचाने में मदद करते हैं। जैसे कि आप देख सकते हो प्रोबायोटिक कर्ड, तो ये हमारे गट के अंदर मौजूद होते हैं और खाने को इजीली पाचन तंत्र जो है हमारा स्ट्रॉन्ग कर देते हैं। उनका क्या फायदा होता है उसमें, उन बैक्टीरियाज का क्या फायदा है, उन्हें क्या मिल जाता है, घर, नहीं तो वो बिना हमारे पेट के रह भी नहीं सकते। सो देखिए, बैक्टीरिया को न्यूट्रिएंट्स भी मिल जाते हैं, खाने को भी चीजें मिल जाती हैं, क्योंकि जब आप दूध पीते हो, चीजें पीते हो तो उनको भी खाना मिलता है, तो न्यूट्रिएंट्स भी मिल गए और बदले में उनको घर भी मिल गया। और हमारा फायदा क्या है, डाइजेस्टिव बेनिफिट्स का हमें एक फायदा पहुंच जाता है। आप लोगों ने कई बार सुना होगा कि नहीं, इंडिया के अंदर ये चीज चली आ रही है कि हम लोग क्या है एक तरीके से ना, you know, कि दूध से हम लोगों को दूर रहना चाहिए, दूध नहीं पीना चाहिए, हम कहीं ना कहीं लैक्टोस इंटॉलरेंट, आजकल एक नया कंसेप्ट आ गया है, ऐसा नहीं है। हमारे पेट के अंदर नेचुरली जो इंडिया के अंदर स्पीशीज इवॉल्व हुई है, याद रखना अडेप्टेशन यहाँ पर मौजूद है। अरे भाई, श्री कृष्ण दही खा खा के बड़े हुए हैं, तो आप ऐसा नहीं कह सकते कि दही और दूध से हमारे पेट में दिक्कत आएगी, हम लैक्टोस इंटॉलरेंट हैं। क्यों? क्योंकि हमारे पेट में ऐसे गट बैक्टीरियाज हैं जो उस तरीके की चीजों को पचा देते हैं, उस तरीके की चीजों का जो डाइजेशन इंश्योर कर देते हैं। जबकि अगर आप यही चीज वेस्टर्न कल्चर में देखो, वहीं से ये सारी नॉलेज निकली है कि लैक्टोस इंटॉलरेंट नाम की चीज होती है, वो इस वजह से है क्योंकि उनके पेट में वो गट बैक्टीरियाज डेवलप नहीं हो पाए हैं। सो ये बात आपको ध्यान रखनी है, ये भी एक म्यूचुअलिस्टिक रिश्ता है। नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया का भी एक म्यूचुअलिस्टिक रिश्ता होता है। कैसे? आप एक चीज नोटिस करिएगा, ध्यान से सुन लीजिए, एटमॉस्फेयर के अंदर अराउंड 78% नाइट्रोजन अवेलेबल है, बट ये नाइट्रोजन जो है वो डायरेक्टली प्लांट्स इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। इसको मैं डिटेल में आपको अगली वीडियो में बताऊंगा, जहां पे हम लोग नाइट्रोजन साइकिल को बहुत डिटेल में पढ़ने वाले हैं। बट अभी के लिए इतना समझ लीजिए, 78% of nitrogen in the atmosphere can not be used. क्यों नहीं यूज हो पाती है? क्योंकि ये नॉन रिएक्टिव होती है, इनर्ट होती है, ये आपस में रिएक्ट नहीं कर सकती है, सो डायरेक्टली यूज नहीं हो सकती। इसलिए वहां पर आप देखेंगे कि प्लांट्स जो होते हैं उनके रूट नॉड्यूल्स में, रूट नॉड्यूल्स का मतलब क्या होता है, उनकी जड़ों में कुछ ऐसे बैक्टीरियाज, कुछ ऐसे माइक्रो ऑर्गेनिज्म मौजूद होते हैं जो क्या करते हैं, एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन को किस फॉर्म में कन्वर्ट कर देते हैं, यूजेबल फॉर्म में। और वो यूजेबल फॉर्म क्या होती है प्लांट के लिए, अमोनिया, अमोनियम, नाइट्रेट, नाइट्राइट, इस फॉर्म में कन्वर्ट कर देता है बैक्टीरियाज। अभी हम इसको नाइट्रोजन साइकिल में बहुत डिटेल में बताऊंगा मैं आपको कि वहां पे कौन से ऐसे बैक्टीरियाज होते हैं, उनके नाम याद भी करने हैं आपको, बट अभी के लिए इतना समझ लीजिए, प्लांट ऐसे बहुत सारे प्लांट्स हैं और जनरली सबसे ज्यादा प्लांट्स जिनमें ये मौजूद होते हैं वो होते हैं लेग्यूमिनस प्लांट्स, यानी पल्सेस वाले प्लांट्स, उनमें नाइट्रोजन की आवश्यकता ज्यादा होती है। नाइट्रोजन बहुत ही एसेंशियल कंपोनेंट है ग्रोथ, फर्टिलिटी के लिए, हार्मोनल बैलेंस के लिए। तो एक चीज याद रखिएगा, डायरेक्टली प्लांट नहीं ले सकता, इसलिए प्लांट्स के रूट नॉड्यूल्स में ऐसे माइक्रो ऑर्गेनिज्म मौजूद होते हैं जो ये काम करके देते हैं। बट उनमें उनका क्या फायदा, उनका फायदा ये कि भाई वहां पे उनको न्यूट्रिएंट्स और शेल्टर दोनों मिल जाता है, यानी कि वो रह पाते हैं, उनको घर है क्या, रूट नॉड्यूल्स, तो उनको घर मिल जाता है, खाने पीने को चीजें मिल जाती हैं, प्लस वो एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन को कन्वर्ट करके प्लांट्स को भी फायदा पहुंचा देते हैं। दोनों का बेनिफिट यहां पर देखने को मिलता है। ये देख सकते हैं आप एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन कैसे कन्वर्ट होती है अलग-अलग बैक्टीरियाज के द्वारा। म्यूचुअलिज्म में एक और एग्जांपल आता है कोरल रीफ और ज़ूज़ैंथली। अब कोरल रीफ के बारे में हम बहुत डिटेल में पढ़ेंगे आगे, जहां पे हम लोग बात करेंगे कोरल ब्लीचिंग क्या होती है, कोरल्स को क्या डिग्रेडेशन हो रहा है, क्या प्रिजर्वेशन करना है, कोरल्स को हम लोग tropical rain forest of the ocean क्यों कहते हैं, भारत में कहाँ कहाँ पे कोरल्स पाए जाते हैं, ये हम डिटेल में आगे कवर करेंगे। बट आज इतना समझ लीजिए, कोरल्स जो होते हैं बहुत ही डाइवर्स एक तरीके की ऐसी स्पीशी है, मरीन एनिमल्स हैं, जहां पे आपको इतनी वैरायटी देखने को मिलेगी, इतनी वेरिएबिलिटी देखने को मिलेगी, इतनी सुंदरता देखने को मिलेगी और विभिन्न विभिन्न तरीके के रंग देखने को मिलेंगे। बट वो विभिन्न रंग उसको कौन देता है, यानी कोरल की जिंदगी में रंग भरने वाला कौन होता है, वो होता है ज़ूज़ैंथली। ज़ूज़ैंथली जो है वो एल्गे है और वो ज़ूज़ैंथली एल्गे उसके शरीर में एंटर करने के बाद उसको रंग देता है, उसके अंदर इतना कलर्स मौजूद कराने का नाम ही ज़ूज़ैंथली है। सो ज़ूज़ैंथली उसको बहुत सारी चीजों में हेल्प करता है। दूसरी सबसे बड़ी चीज में जो वो हेल्प करता है, ज़ूज़ैंथली क्योंकि एल्गे है तो फोटोसिंथेसिस से खाने का प्रोडक्शन कर सकता है, तो यानी कोरल्स को खाना देने की जिम्मेदारी भी किसकी है, न्यूट्रिएंट्स प्लस कलर दोनों देने की जिम्मेदारी यहां पर आप देखेंगे ज़ूज़ैंथली की है। बट ज़ूज़ैंथली को क्या फायदा पहुंच रहा है, ज़ूज़ैंथली को यहां पे शेल्टर मिल रहा है, वो अकेले नहीं रह सकता। तो याद रखिएगा इसके कोरल्स के पॉलिप्स होते हैं, अभी हम आगे पढ़ेंगे इसको डिटेल में, बट कोरल्स के ना टेंटिकल्स के बीच में माउथ गैप होता है और इन गैप्स के थ्रू आप देखेंगे अंदर जाकर के कौन रहता है, ज़ूज़ैंथली एल्गे रह सकता है। चलिए दोस्तों बात करते हैं एंट और एफिड के रिश्ते की। आप देखेंगे एंट की जो स्पीशीज होती हैं वो अपने ग्रुप में, अपनी भीड़ में एफिड्स को भी जगह दे देती हैं कई बार। वो इसलिए होता है क्योंकि एफिड्स जो जानवर है वो बिल्कुल दूसरे हैं, बट ये क्या करते हैं, कॉन्स्टेंटली हनी ड्यू को सिक्रीट करते हैं या फिर इसकी सप्लाई करते रहते हैं। तो इससे क्या फायदा होता है, एफिड्स का फायदा क्या है यहाँ पे और एंट्स का क्या फायदा है? सबसे पहले एंट्स का फायदा समझिए। एंट्स को सप्लाई मिल जाती है किसकी? हनी ड्यू की, तो न्यूट्रिएंट्स मिल जाता है, प्लस हो गया, फायदा हो गया। एफिड्स का फायदा क्या है कि बाकी प्रीडेटर्स या बाकी जो जानवर हैं वो थोड़े दूर रहते हैं। क्यों? क्योंकि इन चींटियों के झुंड में कोई भी फंसना नहीं चाहता है, क्योंकि चींटी जो है आप जानते हो कि कई बार जहरीली भी होती है, कई बार काट भी सकती है, तो उन एफिड्स को प्रोटेक्शन मिल जाती है। सो दोनों का यहाँ पे फायदा है। प्लांट एंड पॉलिनेटर का केस भी ऐसा ही है। जैसे आप देखिए पॉलिनेशन, पॉलिनेटर जो है वो प्लांट के ऊपर आता है, न्यूट्रिएंट्स लेता है, बदले में इसके स्टिग्मा पे लगे पोलन्स को कैरी करता है और दूसरी जगह रिप्रोडक्शन में मदद करता है। तो प्लांट्स का फायदा ये कि उसका रिप्रोडक्शन हो रहा है दूसरी जगह, पॉलिनेटर का फायदा ये कि उसको न्यूट्रिएंट्स मिल रहे हैं। ऑक्स पेकर और ग्रेजिंग एनिमल्स का भी ऐसे ही रिश्ता है। ये आप देखिए एक जानवर के ऊपर ऑक्स पेकर बैठे हैं। ऑक्स पेकर जो होते हैं वो इस तरीके के पक्षी हैं जो ग्रेजिंग एनिमल्स पे लगे हुई टीक्स, फ्लाइज, इंसेक्ट्स या छोटे-छोटे कीड़ों को निकाल कर खा जाते हैं। तो इनको तो मिल गया न्यूट्रिशन, खाना, इनका हो गया भला। दूसरा इनको मिल गई बैठने की जगह, इनका हो गया हैबिटेट भला। बट यहीं पर आप नोटिस करिए ग्रेजिंग एनिमल का भी एक बहुत बड़ा भला हुआ। अगर ये टिक्स इसके जानवर के शरीर पे लगे रह जाते तो इसको बीमारी हो जाती, कहीं ना कहीं इसका खून चूसते चूसते हो सकता है कि इसको कहीं ना कहीं डिसीज भी हो जाती। बट इसको दोनों तरीके से फायदा हो गया। कैसे? क्यों? क्योंकि पैरासिटिक जो इसका रिश्ता था वो हट गया वहां से, इसको इसकी बॉडी क्लीन हो गई और दूसरी तरफ से ऑक्सपेकर्स को खाना और हैबिटेट दोनों मिल गया। अब यहीं पे बात करते हैं सिम्बायोटिक वर्सेस सिम्बायोसिस की। देखिए एक चीज याद रखिएगा, सिम्बायोसिस जो है वो बहुत डिफरेंट होता है सिम्बायोटिक रिश्ते से। मैंने अभी वर्ड किया, यूज किया था सिम्बायोटिक भी और सिम्बायोसिस भी। अब कंफ्यूज मत होना, टेक्निकल भाषा में दोनों अलग होते हैं। सिम्बायोसिस क्या है? एक क्लोज और लॉन्ग टर्म रिश्ता है। जब भी मैं क्लोज और लॉन्ग टर्म रिश्ते की बात करूंगा हमेशा याद रखिएगा आप सिम्बायोसिस की ही बात कर रहे हो। और जो ये रिश्ता मेंटेन करते हैं उन स्पीशीज को हम बोलते हैं सिम्बायोन्ट्स। सिम्बायोन्ट्स और सिम्बायोसिस में तीन तरीके के रिश्ते आते हैं जो अभी हम आगे पढ़ने भी वाले हैं। एक तो होता है म्यूचुअलिस्टिक जो हम पढ़ चुके हैं ऑलरेडी, एक होगा कमेंसलिज्म और एक होगा पैरासिटिक। सिर्फ यही तीन रिश्तों को आप क्या कहते हो? सिम्बायोसिस। सिम्बायोसिस में म्यूचुअलिस्टिक भी आता है, कमेंसलिज्म भी आता है और पैरासिटिक भी आता है। म्यूचुअलिस्टिक का ही दूसरा नाम सिम्बायोटिक भी है। सो मेरे कहने का मतलब है कि सिम्बायोसिस एक वाइडर टर्म है जिसमें सिम्बायोटिक भी आता है, कमेंसलिज्म भी आता है और कहीं ना कहीं पैरासिटिक भी आता है। So symbiotic relationship only includes where both species benefits, whereas symbiosis include जहां पे दोनों स्पीशीज का फायदा होता है, किसी एक का फायदा होता है या किसी एक का फायदा और किसी एक का नुकसान होता है। बट याद रखना क्लोज और लॉन्ग टर्म रिश्ते की यहां पर बात हो रही है। अब बात करते हैं दूसरे type of biotic interaction, that is amensalism. अब ये जो एग्जाम्पल है ये सिर्फ लेमैन टर्म्स में आपको समझाने के लिए। अमेंसलिज्म का मतलब क्या है? देखिए कंगना रनौत जी जो है वो अपने ट्रोल्स यानी कि अपने जो मीम्स और ये सब चीजों के लिए, अपने कमेंट्स के लिए काफी ज्यादा ट्रोल करी जाती हैं। सो कहने का मतलब यहाँ पर ये है कि ऐसा कहते हैं कि ये कुछ कमेंट करती हैं जिससे नुकसान इन्हीं को हो जाता है, यानी कि ये ट्रोल होती रहती हैं और जो बाकी लोग हैं उन्हें फर्क भी नहीं पड़ता, दे आर नॉट अफेक्टेड। वो कहते हैं हमें फर्क भी नहीं पड़ा, कौन क्या बोला उन्होंने क्या नहीं बोला, हमें फर्क भी नहीं पड़ता है। मेरे कहने का मतलब ये है, अमेंसलिज्म का रिश्ता क्या होता है कि कहीं ना कहीं एक का नुकसान हो जाना और दूसरे को फर्क भी नहीं पड़ता है, ऐसा रिश्ता हो तो अमेंसलिज्म कहलाया जाएगा। अमेंसलिज्म में क्या, वहां पे one species harmed and other is unaffected. जैसे एग्जाम्पल मैं आपको दिखाता हूँ, शीप और कैटल, जब ये भेड़ और वेड़ जब ये आप घास पे छोड़ देते हो तो ये ट्रैम्पल कर देती है। ट्रैम्पल मतलब इसको पिचका देती है घासों पे। देखो आपने देखा होगा कई सारी भेड़ें जब एक साथ भागती हैं तो क्या करती हैं, बड़ी बड़ी घासों को दबा देती हैं और घास जो होती है दब जाती है, घास दबने के बाद टूट जाती है, कई बार खत्म हो जाती है। तो घास का नुकसान हो गया, जबकि इन भेड़ों का कोई फायदा नहीं हुआ ना नुकसान हुआ। क्यों? दे आर लीस्ट अफेक्टेड. तो इनको तो कोई फर्क नहीं पड़ रही, तो चल रही थी, बट चलते चलते भी इन्होंने उन घासों का नुकसान कर दिया। ऐसे ही अगर आप ये देखो, एक बड़ा पेड़ है और उसके साइड में एक छोटा पेड़ है, सनलाइट जो है वो सारी की सारी ब्लॉक कर देता है बड़ा पेड़। तो बड़ा पेड़ जब ब्लॉक कर देता है सनलाइट को, तो एक्चुअल में इससे इन दोनों का रिश्ता कैसा बनता है, अमेंसलिज्म का। क्यों? क्योंकि इसका तो नुकसान हो गया, इसका नुकसान होने से इसको कोई फर्क भी नहीं पड़ता है, डजेंट मैटर, इसको कोई लेना देना नहीं है ना, इसका फायदा हो रहा है ना इसका नुकसान हो रहा है, वो खत्म हो रहा है पेड़ नहीं खत्म हो रहा है। सो ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। ऐसे ही आप यहाँ पे देख सकते हैं Juglans nigra and chemical juglone from its roots. होता ये है कि एक पेड़ है जुगलेंस निग्रा और इसमें से एक केमिकल निकलता है जुगलॉन, और ये जुगलॉन क्या करता है, आसपास के जितने भी दूसरे पेड़ हैं उनको नुकसान पहुंचा देता है। क्या कि उनकी ग्रोथ को हिंडर कर देता है, यानी कि इसके रूट्स में से सीक्रेट होता वाला जो एंजाइम है या केमिकल है वो आसपास के जितने भी पेड़ हैं उनकी ग्रोथ को हैम्पर कर देता है, तो उनका नुकसान और इसका तो फायदा ना नुकसान, कोई फर्क भी नहीं पड़ता है इसको। अमेंसलिज्म में एक और एग्जाम्पल है, आप देख सकते हैं क्या एग्जाम्पल है ये वाला, जहां पे एक एडेनोस्टोमा यहाँ पे केमिकल रिलीज करता है सरफेस पे, और इसके जो पत्तियां हैं उसके ऊपर चेमाइस जो लीव्स हैं वहां पर ये क्या रहता है, केमिकल हमेशा रहता है। जैसे ही बारिश होती है वो केमिकल सॉइल में चले जाता है और सॉइल में जाने के बाद फिर आसपास के पेड़ को उसकी ग्रोथ को रोक देता है। अच्छा, जब कभी भी ऐसा हो कि ये केमिकल आसपास के पेड़ की ग्रोथ को रोक दे, उसको बोलते हैं एलेलोपैथी। एलेलोपैथी, जैसे पिछला एग्जाम्पल भी आप लोगों ने देखा, अगर आप नोटिस करो दिस इज आल्सो एलेलोपैथी का ही एक एग्जाम्पल, ये भी एलेलोपैथी का ही एक एग्जाम्पल है जहां पे केमिकल दूसरे प्लांट्स की ग्रोथ को रोकने में काम आता है।
एक और यहीं पे आप देख सकते हैं कंसेप्ट है जिसको बोलते हैं हम एंटीबायोसिस। एंटीबायोसिस का मतलब क्या है? Production of secretions by an organism which is harmful to others. और यहाँ पर होता यह है कि एक ऑर्गेनिज्म है वो इस तरीके के सिक्रीट करता है केमिकल जिसकी वजह से दूसरों को नुकसान पहुँचता है। इस टाइप के रिश्ते में none of the population is benefited and एक ना एक का नुकसान जरूर होगा यहाँ पे। जैसे for example some species of blue green algae जो पॉन्ड्स के अंदर रहती हैं, दे प्रोड्यूस टॉक्सिक सब्सटेंसेस। आप देख सकते हैं साइनोटॉक्सिन्स कहते हैं उन्हें, साइनोटॉक्सिन्स प्रोड्यूस करता है जिसकी वजह से जो वहाँ पर मछली या वहाँ पर कैटल्स पानी को पीने आती हैं उनकी मौत हो जाती है। यानी कि सर्टेन केमिकल सिक्रीट करना, कुछ सिक्रीशंस करना, उसे एंटीबायोसिस कहते हैं, जिसमें एक का नुकसान होता ही होता है और दूसरे को फर्क भी नहीं पड़ रहा है। अगला देखेंगे आप अगर biotic interaction, that is competition. Competition मतलब क्या? जैसे आप यहां देखिए इंडिया और चाइना, इंडिया और चाइना दोनों का नुकसान है आपस में एक दूसरे के साथ कंपीट करने में। मेरे कहने का मतलब है आईआर की परिभाषा से अगर आप एक चीज समझें, इंडिया जो चाइना को हराना चाहता है या चाइना जो इंडिया को हराना चाहता है, दोनों बहुत सारा अपना मेजॉरिटी ऑफ पैसा जो है वो वॉरफेयर में खर्च करते हैं, डिफेंस पे खर्च करते हैं। क्या हो अगर हम दोनों एक दूसरे के साथ हाथ मिला लें और एजुकेशन डेवलपमेंट पे काम करें, बट ऐसा नहीं हो सकता। इसलिए एक दूसरे के साथ कंपटीशन में हमेशा नुकसान ही देखने को मिलता है। कहते हैं जंग, वॉर कभी किसी का भला नहीं करती, नुकसान हमेशा दोनों का ही होता है, जंग में कोई नहीं जीतता है। ऐसे ही कंपटीशन में कोई नहीं जीतता है। It occurs to utilise the common resources. Common resources के लिए जंग होती है कि ये मेरा एरिया है, वो कहता है मेरा एरिया है, और food, territory, prey, mates, female reproduction, nutrients, इसके लिए लड़ाई होती है, जहाँ पर आप देखोगे दोनों ही स्पीशीज का नुकसान होता है। यानी ये रिश्ता कैसा है, माइनस माइनस वाला रिश्ता है। म्यूचुअलिस्टिक रिश्ता था प्लस प्लस वाला, अमेंसलिज्म रिश्ता था माइनस और जीरो वाला, यहाँ पर दोनों का ही नुकसान होता है। कंपटीशन तब अकर होता है when the animal seeking those resources nevertheless harm one another in the process, जहाँ पे एक की फिटनेस कम हो जाती है। मेरे कहने का मतलब है दो टाइगर एक ही एरिया में नहीं रह सकते, ये नियम है। एक टाइगर या एक चीता को मिनिमम मिनिमम मान के चलते हैं हम लोग 100 स्क्वायर किलोमीटर का जो एरिया है वो मान लीजिए चाहिए होता है। तो अगर एक 100 स्क्वायर किलोमीटर का एरिया उसको चाहिए ही चाहिए है तो फिर क्या होगा, आप जानते हो कि अगर उसके एरिया में ये टाइगर आ गया या टाइगर इस वाले एरिया में चला गया तो आपस में लड़ाई होगी और जिसकी फिटनेस कम होगी वो एलिमिनेट हो जाएगा। दो तरीके के कंपटीशन होते हैं, एक होता है इंट्रा स्पेसिफिक, एक होता है इंटर स्पेसिफिक। पहले भी मैं आपको बता चुका हूं, इंट्रा मतलब होता है within the same species, inter मतलब होता है डिफरेंट स्पीशीज। जैसे दो एशियाटिक लायंस की ही स्पीशीज आपस में लड़ रही हैं, जैसे आप यहाँ पे देख सकते हो, तो ये विद इन सेम स्पीशीज लड़ाई है, इसलिए इंट्रा स्पेसिफिक। अलग अलग, एक जगह आप देखेंगे टाइगर है, एक जगह लायन है, और जब ये आपस में लड़ रहे हैं तो अलग अलग स्पीशीज लड़ रही हैं, इसलिए इंटर स्पेसिफिक कंपटीशन है।
एक next type of biotic interaction है कमेंसलिज्म। कमेंसलिज्म का मतलब क्या होता है, जैसे कि यहाँ पे आप एग्जांपल में देख सकते हो, under the vaccine Maitri programme India ने क्या किया है, इंडिया ने श्रीलंका को बहुत सारी वैक्सीन प्रोवाइड करी थी। अब अगर आप थोड़ा सा आईआर की नॉलेज रखेंगे तो आप एक चीज पढ़ेंगे, एक चीज होती है जिसे बोलते हैं गुजराल डॉक्ट्रिन। गुजराल डॉक्ट्रिन के हिसाब से जो इंद्र कुमार गुजराल जी थे उन्होंने एक परिभाषा दी और उन्होंने क्या बोला था, उन्होंने कहा था कि हम लोगों को कभी भी इस चीज पर आ, करते हुए किसी पर भी भलाई ये नहीं सोचना चाहिए कि हमें सामने से क्या मिलेगा, यानी कि नॉन रेसिप्रोसिटी का कंसेप्ट बताया था। कहने का मतलब यह है कि इंडिया अपने नेबरिंग कंट्रीज के साथ जब भी कभी भी कोई भी चीज करता है, कोई भी काम करता है, कोई भी एक्शन करता है, तो कभी ये ना सोचे कि बदले में उसको क्या मिलेगा। सो नॉन रेसिप्रोसिटी का रिश्ता यहाँ पे हमें ये दिखाता है और वही चीज हम लोग फॉलो भी करते हैं अपनी आईआर में। यही कमेंसलिज्म का एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल है जहां पे श्रीलंका का भला हुआ, क्यों? क्योंकि उनकी जनता को वैक्सीन मिली। बट इंडिया कहता है कि I am not affected by this, ये मेरी ड्यूटी है, मैंने कर दी, खत्म। ना मुझे यहां से नुकसान हो रहा है, ऐसा नहीं है कि मेरे पैसे कम हो रहे हैं तो मेरे को नुकसान हो रहा है, ना मेरा फायदा हो रहा है, तो मैं कुछ सोच ही नहीं रहा, मैं मतलब से कुछ कर ही नहीं रहा। इसको बोल सकते हो नियर टू कमेंसलिज्म वाला एग्जाम्पल लेमैन टर्म्स में समझाने के लिए यही है। अब कमेंसलिज्म में क्या है, एक स्पीशी का फायदा दूसरे का ना फायदा ना बेनिफिट, कुछ भी नहीं होता है, होस्ट ऑर्गेनिज्म को फर्क भी नहीं पड़ता है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रिश्ता है। अब देखिए कमेंसलिज्म अलग अलग तरीके के हो सकते हैं, जैसे इनक्विलिनिज्म, फॉर्से या मेटाबायोसिस। जैसे अगर एक स्पीशी दूसरे स्पीशी को शेल्टर देता है, देखो यहां पर क्या हो रहा है, एक का फायदा दूसरे को नॉट अफेक्टेड, तो अगर एक स्पीशी दूसरे को शेल्टर देता है और उसको कोई फर्क भी नहीं पड़ता, तो that is the example type of commensalism. कौन सा? इनक्विलिनिज्म। फॉर्से क्या होता है, जब सेकंड ऑर्गेनिज्म यूज किया जाता है ट्रांसपोर्टेशन के लिए, यानी एक जो जिसका फायदा हो रहा है उसका फायदा क्या हो रहा है, उसको ट्रांसपोर्ट मिल गया। एक होता है मेटाबायोसिस कि एक का फायदा दूसरे को फर्क भी नहीं पड़ रहा। वो कब हो सकता है, जैसे मान के चलो एक स्पीशी है जानवर की, वो मर गई, डेथ हो गई, और डेथ होने के बाद इसके ऊपर वल्चर्स आ गए खाने। अब वल्चर जब इसको खा रहे हैं, वल्चर्स का पेट भर रहा है, बट क्या मरे हुए जानवर को कोई नुकसान या फायदा हो रहा है? कुछ भी नहीं हो रहा। दैट इज मेटाबायोसिस कमेंसलिज्म। इसका एग्जांपल देख लो, remora living with a manta. आप देखिए ये रही रेमोरा और ये मैंटे के साथ घूम रही है, तो रेमोरा जो है कहीं ना कहीं एक कमेंसलिज्म वाला अप्रोच फॉलो करते हुए देखने को मिलते हैं। कैसे? रेमोरास फीड करते हैं मैंटिस के फीसिस पे, और मैंटी को इससे कोई लेना देना नहीं है। यानी कि दो फायदे होते हैं। सबसे पहले रेमोरास के सुन लीजिए, पहला तो बचा हुचा खाना या फिर जो उसका फीसिस होता है उस पर रिमोरास जिंदा रहते हैं। दूसरा, ये उनके नीचे या ऊपर रह करके प्रोटेक्शन पा लेते हैं। क्यों? क्योंकि इतने बड़े मैंटी के सामने कोई भी दूसरा जानवर नहीं आता है, तो इनको भी थोड़ा सा फायदा हो जाता है। बट मैंटी को कोई लेना देना नहीं है कि वो उधर है कि नहीं है, यानी कि उसको कोई फायदा नहीं है। ऐसे ही आप ये देखो, एक पक्षी है, ये पक्षी जो है इस मान लीजिए भैंसे के ऊपर या गाय के ऊपर बैठा हुआ है, कोई भी कैटल के ऊपर एक पक्षी आके बैठ गया, बैठ गया, इसको क्या मिल गया, हैबिटेट, इसको घर मिल गया, बट ना तो ये कुछ काम कर रहा है, सिर्फ बैठा हुआ है, तो इसको कोई लेना देना नहीं है। मेरे कहने का मतलब क्या है कि अगर यहाँ पे एक पक्षी बैठे और बैठ करके इसके जो पीठ पे लगे कीड़े को निकाले, तब ये म्यूचुअलिस्टिक हो जाएगा। बट ये सिर्फ बैठ रहा है आके, तो फिर एक कमेंसलिज्म है, यानी कि सिर्फ पक्षी का फायदा है, उसको हैबिटेट मिला है। जंगली आप जानवर जानवर को देखोगे कहां पर, अगर आप गांव साइड में देखोगे तो वहां पे आपको भैंसे देखने को मिलेंगी जो पानी के अंदर ना तैरती हुई देखने को मिलती हैं, उनके ऊपर ना पक्षी बैठ जाते हैं, तो उन भैंसों को कोई फर्क नहीं पड़ रहा और उनको एक बैठ करके खाने के लिए पोजीशन मिल गई। क्यों? क्योंकि वो ऊपर बैठ करके क्या करते हैं, मछली पकड़ के ले जाते हैं। तो पक्षी का फायदा, भैंसे का कोई फायदा नहीं, कोई नुकसान नहीं हो रहा है। एक और देख सकते हैं बार्निकल्स विद बलीन वेल्स। ये देखिए, इसको बोलते हैं बलीन वेल, और इसके ऊपर लगे हैं ये छोटे छोटे जो हैं, this are known as barnacles. ये बार्निकल्स क्या होते हैं, ये इनकी स्किन के ऊपर अटैच हो जाते हैं। दूसरा बार्निकल्स का फायदा क्या है कि इनको ना वेल्स के साथ प्रोटेक्शन मिल जाती है। तीसरा फायदा क्या है, जहां जहां वेल जाती है वहां वहां ये बार्निकल्स ऑटोमेटिकली जा सकते हैं, तो ये अटैच हो जाते हैं सरफेस पे, तो इनको अलग अलग तरीके का पानी के अंदर जो न्यूट्रिएंट्स मिल जाते हैं, क्योंकि वेल्स तो हमेशा आप देखते हो ट्रैवल करती रहती है, घूमती रहती है। ऐसे ही बडॉक प्लांट, बडॉक प्लांट आप देख सकते हो, ये इनके ना कांटे लगे होते हैं, कई सारे ऐसे पत्ते देखे होंगे आपने, फूल देखे होंगे जिनमें कांटे लगे होते हैं। तो होता क्या है कि आप ऐसे कहते हैं बडॉक प्लांट से होकर के अगर कोई गुजरा तो ऐसा कभी हो ही नहीं सकता कि बुडॉक प्लांट उसके साथ ना आए। कहते हैं बुडॉक प्लांट के पास से आप निकले हो तो आपको पता भी नहीं चलेगा कब वो आपके you know कपड़ों पे चिपक गए। तो बुडॉक प्लांट क्या करता है, आपके कपड़ों पे चिपक जाता है, जिससे कि उसका रिप्रोडक्शन आसान हो जाता है, बट आपको कोई फर्क नहीं पड़ता। ऐसा नहीं आपको ईचिंग हो रही है, कुछ हो रहा है, बस आपके कपड़ों पे चिपक जाता है, बुडॉक प्लांट कहते हैं। एक और तरीके का बायोटिक इंटरेक्शन है, जैसे बोलते हैं पैरासिटिज्म। ये देखो, समझ पा रहे हो किसका एग्जाम्पल है भाई, ये है पाकिस्तान। और पाकिस्तान के अंदर क्या पनपता है, टेररिज्म गढ़ है आईआर की परिभाषा में। आप जानते हो एपिसेंटर ऑफ टेररिज्म बोला था जयशंकर साहब ने। अब टेररिस्ट यहां पर पनपते हैं, बट ये बात पाकिस्तान को समझ में बहुत धीरे धीरे आएगी कि ये टेररिज्म और ये टेररिस्ट कुछ नहीं बल्कि एक पैरासाइट हैं जो धीरे धीरे इनको भी खा जाएंगे, धीरे धीरे इनका भी विनाश कर देंगे। इसलिए याद रखिएगा, टेररिज्म हो चाहे पैरासिटिज्म हो, ये बहुत ही स्लो प्रोसेस है, बहुत धीरे होता है। यहां पर होता क्या है, एक स्पीशी का फायदा होता है, एक का फायदा, दूसरे का नुकसान होता है। इसको बोलते हैं पैरासिटिक रिश्ता। पैरासाइट्स दो तरीके के हो सकते हैं, एक होता है एक्टो, एक होता है एंडो। एक्टो का मतलब होता है जो पैरासाइट आपके शरीर के बाहर लगाए, जैसे कि आपके बालों में जुएं आपके शरीर के बाहर लगे हैं, इसलिए इसको बोलते हैं एक्टो पैरासाइट। बट कुछ होते हैं एंडो पैरासाइट जो आपके शरीर के अंदर मौजूद होते हैं, जैसे राउंड वॉर्म, Whip worm, hook worm, tape worm, ये पेट के कीड़े हैं जो कहते हैं ना कि दवाई खा लो भैया आपके पेट में कीड़े पड़े हैं, ये एक पैरासिटिक रिश्ता है। और पैरासाइट क्यों है? क्योंकि आपके पेट में जब कीड़े होते हैं तो जो भी आप खाना खाते हो वो कीड़े खा जाते हैं, तो आपके शरीर में न्यूट्रिएंट्स नहीं लग पाता है, तो आपके शरीर को नुकसान हो रहा है, पैरासाइट वहां पे फैलता जा रहा है, इसलिए ये एक पैरासिटिक रिश्ता है जहां पे प्लस माइनस है। पैरासाइट्स भी दो तरीके के हो सकते हैं, ऑब्लिगेट। ऑब्लिगेट का मतलब जहां पर जो पैरासाइट है अपने होस्ट के बगैर सरवाइव ही नहीं कर सकता, जैसे आपके बालों की जू, आप अपनी बालों की जू को निकालो और उसको टेबल पे रख दो और देखोगे वो मर जाएगी, यानी कि वो जो जुएं हैं वो आपके शरीर के ऊपर ही रह के और आपके होस्ट के ऊपर रह के ही जिंदा रह सकती है, अलग से नहीं रह सकती, इसलिए इसको ऑब्लिगेट कहते हैं। एक होती है फैकल्टेटिव पैरासिटिज्म, जहां पर वो अलग होने के बावजूद भी जिंदा रह सकती है, जैसे कि फॉर एग्जाम्पल आप देख सकते हो एडीज इजिप्टी, ये क्या है, एक मच्छर की प्रजाति है जो हम लोगों को क्या पहुंचाती है, dengue, Zika virus, chikungunya, yellow fever. तो ये क्या करते हैं, हमारे शरीर में आते हैं, काटते हैं, ये भी एक पैरासिटिक का एग्जाम्पल है। बट क्या मच्छर हमारे शरीर के अलावा नहीं जिंदा रह सकता? रह सकता है, होस्ट के बिना भी जिंदा रह सकता है, बट पैरासाइट तो ये भी है, धीरे धीरे खून चूसता रहता है। लीच धीरे धीरे आपके पैरों पर चिपक गई, खून चूसती रहती है। एक और कंसेप्ट है यहीं से, पैरासिटॉइड। अभी पैरासिटॉइड क्या होता है, पैरासाइट्स और पैरासिटॉइड्स में एक फर्क है। देखिए पैरासाइट का मतलब क्या है, आपके शरीर पे कोई लग गया और धीरे धीरे स्लो प्रोसेस से वो आपका खून चूस रहा है, बट याद रखना होस्ट की डेथ नहीं होती है। होस्ट, जैसे आपके बालों में जुएं लग गई, जो जुएं आपके सर में से खून चूस रही हैं, ऑटोमेटिकली न्यूट्रिएंट्स ले रही हैं, बट ऐसा नहीं है कि आप मर जाते हो अगले दिन सुबह उठते हो तो। पर अगर ऐसा हो जाए कि वो पैरासाइट की वजह से आपकी डेथ हो जाए तो फिर आप बोलना कि वो पैरासाइटॉइड है, यानी पैरासाइट इवेंचुअली मार देते हैं अपने होस्ट को, एनर्जी लेते रहते हैं, लेते रहते हैं और फिर लास्ट में जाके उसे मार देते हैं। जैसे वास्प हो गया, फ्लाइज हो गए, ये जनरली क्या करते हैं, एनर्जी लेने के बाद टिपिकली उनको मार भी देते हैं लास्ट में। और पैरासाइट्स मारते नहीं है होस्ट को, सिर्फ उस पर जिंदा रहते हैं, यही फर्क है दोनों में। एक और बायोटिक इंटरेक्शन है जिसे बोलते हैं प्रेडेशन। प्रेडेशन और पैरासिटिज्म में भी फर्क है। देखिए पैरासाइट और प्रेडेशन में क्या फर्क है, पैरासिटिज्म में स्लो प्रोसेस है जबकि प्रेडेशन में एनर्जी इंटेंसिव प्रोसेस है। पर पैरासाइट और प्रेडेशन दोनों में ही एक का फायदा दूसरे का नुकसान होता है। फर्क याद रखिएगा, पैरासाइट प्रेडेशन दोनों में एक का फायदा एक दूसरे का नुकसान है, पर एक बहुत धीरे होता है, पैरासाइट्स बहुत धीरे धीरे करते हैं, प्रेडेशन एकदम भाग करके एनर्जी इंटेंसिव प्रोसीजर होता है। अब प्रेडेशन का मतलब क्या है, शिकार करना, जो हम लोगों ने किया था, कहाँ पे सर्जिकल स्ट्राइक करी थी जब, तो आप जानते हो उरी का बदला लेते वक्त हम लोगों ने सर्जिकल स्ट्राइक करी थी, और जब ये सर्जिकल स्ट्राइक करी थी तो हमने बताया था कि हम शिकारी हैं। तो this predation is known as कि एक का फायदा दूसरे का नुकसान। अब प्रेडेशन में आप देखिए one species benefits other is harm. एक जो ये काम करता है उसे बोलते हैं प्रीडेटर। प्रीडेटर मतलब जो फीड करता है उस स्पीशीज पे, जिस पर खाया जाता है, जो you know जो फूड है प्रीडेटर के लिए उसे बोलते हैं प्रे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे चीता जैसे डियर पे अटैक कर रही है, एनर्जी इंटेंसिव प्रोसेस है, एक का फायदा दूसरे का नुकसान यहाँ पे देखने को मिलता है।
Another type of biotic interaction is neutralism. अब न्यूट्रलिज्म का कंसेप्ट क्या है, चलो मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं। मुझे एक बात बताओ, अभी ना जुपिटर में क्या हुआ, एक सोलर स्टॉर्म आया, मान लो आया, तो आपको दर्द हुआ यहाँ पे बैठे बैठे? नहीं, आप कहोगे कि यार मुझे तो कोई फर्क नहीं पड़ा सर, प्लूटो में कुछ हो रहा है मुझे कोई फर्क नहीं पड़ रहा। क्यों नहीं फर्क पड़ रहा है? इसलिए फर्क नहीं पड़ रहा है, क्यों? क्योंकि आप न्यूट्रल हो उसके प्रति, यानी कि दोनों को एक दूसरे से लेना देना नहीं है। ये एक देखो, ये एक तरीके का बायोटिक इंटरेक्शन है जो इजीली डिफाइन नहीं किया जा सकता, इसलिए मैंने आपको जुपिटर का एग्जांपल दिया। ऑल्दो कहने वाले लोग ये भी कह सकते हैं कि हमारे सोलर सिस्टम में जो होता है उसका प्रभाव हम पे पड़ता है, तो कहीं ना कहीं न्यूट्रलिज्म वर्चुअली इंपॉसिबल है एक्सप्लेन करना। बट अगर एक्सप्लेन करने को आ जाए तो न्यूट्रलिज्म का मतलब क्या है, जहां पे दोनों species interact, you know, do not affect each other, कोई लेना देना ही नहीं है। अब ऐसा कब हो सकता है जब आपको लेना देना ही नहीं है, जब आप जानते ही नहीं हो किसी को। तो ऐसा इंटरेक्शन जहां पे दोनों को ना फायदा हो रहा है ना नुकसान हो रहा है, ऐसे रिश्ते को न्यूट्रलिज्म कहते हैं। इसका कोई एग्जाम्पल नहीं होता है, सिर्फ एग्जाम्पल समझाने के लिए मैंने आपको बताया कि दोनों का ही फायदा नहीं है। चलिए अब आपकी लर्निंग को टेस्ट कर लेते हैं, जो भी आपने सीखा है कितना समझा है। Consider the following pairs, interaction और फीचर बताना है इनकरेक्ट। म्यूचुअलिज्म बताओ भाई, दोनों में प्लस, कंपटीशन दोनों में नेगेटिव, कमेंसलिज्म एक का फायदा दूसरे का कोई फायदा नहीं, कोई नुकसान नहीं, अमेंसलिज्म एक का नुकसान दूसरे का कोई फायदा नहीं, कोई नुकसान नहीं। बट कमेंसलिज्म में क्या लिखा है, हार्म, गलत हो गया। अमेंसलिज्म में लिखा है बेनिफिट, गलत हो गया। सो इनकरेक्ट पूछा है, three and four is incorrect, one and two is correct. With reference to interspecific interaction, interspecific, अब इंटरस्पेसिफिक मतलब आप समझ रहे हो स्पीशीज के बीच में, the relationship between water buffalo and cattle egret. Cattle egret मतलब वही जो पक्षी भेड़ वेड़ पे और इन बफेलोस पे बैठ जाता है, मैंने आपको बताया था ना, जो गांव वाँव में देखने को मिलता है। किस चीज का एग्जाम्पल है बताओ? एक का फायदा दूसरे को कोई लेना देना भी नहीं है। Which of the following is और a type of positive interaction? Positive interaction कहां कहां पे देखने को मिलेगा? कॉलोनाइजेशन। अब बोलो ये तो आपने बताया ही नहीं, थोड़ा दिमाग लगाना सीखो। कॉलोनाइजेशन का मतलब क्या है? जो ब्रिटिश ने भारत पे किया था, क्यों किया था? क्योंकि एक का फायदा था, किसका? ब्रिटिशर्स का, और हम लोगों का नुकसान था। याद है ना, drain of wealth theory, Dadabhai Naoroji 1901, poverty and un British rule in India, ये यहीं से तो निकला। कंपटीशन, कंपटीशन मतलब क्या होता है? अभी मैंने आपको बताया चाइना इंडिया, नहीं नहीं, दोनों का नेगेटिव है। प्रोटो कॉपरेशन, प्रोटो कॉपरेशन नाम से समझ में आ रहा है। आप बोलो कि मेरे को बायोटिक इंटरेक्शन बताया नहीं, बट थोड़ा सा अपना दिमाग लगाना, कॉमन सेंस स्टार्ट करो। Proto, proto cooperation, cooperation means दोनों का फायदा हो रहा है यहाँ पे। कंपलसरी म्यूचुअलिज्म, अब सुनो, आप बोलो कंपलसरी म्यूचुअलिज्म तो आपने बताया नहीं, म्यूचुअलिज्म ही पढ़ाया, क्या ही फर्क पड़ता है कंपलसरी बोलते हैं, यूपीएससी एक शब्द लगा के थोड़ा घुमाने की कोशिश करेगा, बट है तो म्यूचुअलिज्म ही, प्लस प्लस। अब इसने पूछा है बताओ करेक्ट आंसर, और बताओ पॉजिटिव कहाँ कहाँ है, पॉजिटिव कहाँ कहाँ है, यहाँ पे भी पॉजिटिव है, यहाँ पे भी पॉजिटिव है, यहाँ पे भी पॉजिटिव है, यानी वन में भी पॉजिटिव है, टू में भी पॉजिटिव है। और आप यहाँ पे नोटिस करोगे, सॉरी टू में तो नेगेटिव है, वन में भी पॉजिटिव है, थ्री में भी पॉजिटिव है और फोर में भी पॉजिटिव है, यानी आंसर क्या है, डी।
तो याद रखना कुछ लोग कॉलोनाइजेशन को पॉजिटिव इंटरेक्शन नहीं बताएंगे, बट पॉजिटिव इंटरेक्शन ये भी है, क्योंकि एक का प्लस तो है। इसने ये नहीं बोला कि दोनों का प्लस हो, इसने सिर्फ बोला पॉजिटिव इंटरेक्शन कहां देखने को मिलेगा। तो याद रखिएगा कॉलोनाइजेशन, म्यूचुअलिज्म, और पढ़ लीजिएगा, आपको समझ में आ जाएगा। Which of the following is the true explanation of antibiosis? बताओ भाई एंटीबायोसिस फिनोमेना क्या है? देखिए एंटीबायोसिस फिनोमेना है, it is the production of secretions by an organism which is harmful to the organism. जहां पे मैंने आपको बताया था साइनोटॉक्सिन्स रिलीज होते हैं। Which of the following have can establish a symbiotic relationship with other organism? बताओ जी, स्निडेरियंस, फंगी, प्रोटोजोआ। क्या यहां पर हम लोगों को ये बताना है सिम्बायोटिक रिलेशनशिप कौन कौन बना सकता है? स्निडेरियंस बता सकते हैं, फंगी बता सकता है, या protozoa. All of the above can make symbiotic relationships, ये ध्यान रखिएगा। सो गाइज अगर आपको कोई भी डाउट होते हैं फटाफट से आप इसको स्कैन करिए, Telegram पे फिर से बात करिए। अगर आपको कोई भी डाउट्स आते हैं पूछते रहिए, रिवाइज करते रहिए। कहीं पे भी कोई भी एक्सप्लेनेशन में अगर आपको इश्यूज हैं तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। आप मेरी जीमेल आईडी पे भी मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं, बस जीमेल आईडी पे ज़रूर मेंशन करिएगा PMF IAS स्टूडेंट, तो मैं जल्दी से आपको रिप्लाई करूंगा। और आपके पास दी गई नीचे डिस्क्रिप्शन में भी आपके पास सारी डिटेल्स हैं, उसमें से भी आप जाकर के WhatsApp पे भी मेरे से बात कर सकते हैं। Thank you so much, I will again meet you with another video very soon. Till then take care, जय हिंद।